देखिए फ्रेंड्स, जो राउंड नेक के फंदे होते हैं हमारे तीन पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। तो ये कैसे हैं मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए, पहले हम इस पार्ट के फंदे उठाएंगे, एक फ्रंट साइड है जो इसके फंदे उठाएंगे, फिर ये हमारे बैक साइड के फंदे हैं, ये तो ऐसे के ऐसे ही आ जाएंगे, और फिर इधर वाली साइड के जो फंदे हैं वो इसमें आएंगे। तो मैं जैसे ये फंदे उठाती हूँ तो मैं आपको पूरा फंदे बताऊंगी डिवाइड करके कि यहाँ पे जो इस साइड मैंने कितने उठाए हैं। इस साइड तो थर्टी वन स्टिचेस हैं हमारे पास, इकतीस फंदे हैं। तो यहाँ पे साइड में एक एक फंदा इसमें और उठेगा और यहाँ भी एक जैसे फंदे आ जाएंगे। ए, जितने इधर फंदे आएंगे, इधर वाली साइड आएंगे, उतने ही इधर वाली साइड फंदे आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टिचेस उठाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें धागा अटैच करेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा छोड़ के यहाँ बनाने वाली हूँ। तो देखिए मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच ये छोड़ के छठे में ये मैं इसमें फंदे उठाना स्टार्ट करूँगी। ये देखिए यहाँ पे पाँच छोड़ के छठे में हम डालेंगे सिलाई और यहाँ पे फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे। और फ्रेंड्स ये हमारी साइड कौन सी है ये आप देख लीजिए। यहाँ हमने ये रखे हैं, बटन होल रखे हैं, उधर वाली साइड से फंदे उठेंगे। ये देखिए सीधी साइड से हमें फंदे उठाने स्टार्ट करने हैं, उल्टी साइड से फंदे हमने नहीं उठाने। ये देखिए इधर वाली साइड से हम फंदे उठाने स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम ऐसे निकाल लेते हैं। एक बार फंदे आपके अच्छी तरह से आ जाएं उसके बाद आपका ये बॉर्डर आपको आता ही है, क्योंकि आपके इसके पहले वीडियो भी देख चुके हैं। तो बॉर्डर वही बनाएंगे हम जो हमने नीचे बनाया है इसमें या बटन पट्टी में बनाया है, तभी ये अच्छा दिखेगा। ये देखिए ऐसे इसमें हम गांठ लगा लेंगे। तो अब हम इसमें स्टिचेस उठाना स्टार्ट करते हैं। तो स्टिचेस उठाने के पहले भी बहुत सारे वीडियोस हैं मेरे चैनल पे, मैं फिर से आपको थोड़ा सा इसमें बताऊंगी। ये देखिए, ये देखिए मैंने पहला फंदा यहीं से निकाला है। ये जो हमारा धागा है इसको बाद में हम अंदर कर देंगे। तो पहले हम स्टिच उठा लेते हैं, एक एक इस पे स्टिच उठाते जाएंगे जो हमने यहाँ पे बंद किए हैं। ऐसे देखिए, ऐसे।
ऐसे हम इसके फंदे जो हैं ये उठाते जाएंगे, जो हमने बंद करे हुए हैं उसी के हिसाब से। तो यहाँ से देखिए आपके कोई भी ये सीढ़ीदार नहीं है, तो ये आप यहीं से ऐसे ऐसे करते उठाते जाएंगे तो आपका बहुत अच्छा इसमें गोलाई आएगी। अगर आपके सीढ़ीदार सी घटाई है तो उसमें आपको बहुत दिक्कत आती है फंदे उठाने में। ये देखिए इसमें इजीली आपके जहाँ आपने बाइंड ऑफ कर रखा है फंदा वहीं से आप इसमें उठाते जाइए तो आपकी ये गोलाई बहुत बढ़िया आ जाएगी। ये देखिए इसमें आपका कोई भी सीढ़ीदार फंदा नहीं है, यहाँ तक जहाँ तक आपने घटाई की है बहुत बढ़िया आपकी ये देखिए चेन है। तो यहाँ से एक एक फंदा आप इसमें उठाते जाइए। ये मैं यहाँ तक फंदे उठा लेती हूँ इसके, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से लेके यहाँ यहाँ पे शोल्डर का ये जोड़ है यहाँ तक मैंने बयालीस फंदे उठा लिए हैं, यानी कि एक फ्रंट साइड के हमारे बयालीस फंदे हैं। अब दूसरी भी जो फ्रंट साइड होगी उधर जाके उसमें भी हम बयालीस फंदे ही उठाएंगे, यानी कि फोर्टी टू स्टिचेस ही उठाएंगे। सेम स्टिचेस हम रखते हैं दोनों साइड में। तो अब यहाँ से देखिए आप क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पे एक शोल्डर के बिल्कुल जहाँ पे जोड़ है वहाँ उठा लेंगे। ये हमारे पिछली बैक साइड में काउंट हो जाएंगे। ये देखिए शोल्डर के जोड़ पे एक उठा लिया, तो यहाँ पे हमें शोल्डर ये पिछली बैक साइड जो है अच्छी तरह से अटैच हो जाए तो यहाँ से हमें दो फंदे उठाने पड़ते हैं। एक हमने शोल्डर के ऊपर उठा लिया और एक यहाँ उठा के देख लेते हैं। देखिए ऐसे। अब आपका जब आप ये बनाते हो तो इसमें जब भी फंदे उठाते हो तो यहाँ पे होल नहीं आने चाहिए, अगर होल आ जाएंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे बहुत बढ़िया आ गए, यहाँ पे फोर्टी टू यहाँ तक है। एक हमने शोल्डर के बिल्कुल ऊपर उठाया है और एक हमने बैक साइड पे उठाया है। तो ये जो दो फंदे हमारे होंगे ये बैक साइड में काउंट होंगे। तो अब हमारे बैक साइड के जो फंदे हैं इनको हम बुन लेते हैं। अभी यहाँ पे फ्रेंड्स हमने बॉर्डर स्टार्ट नहीं किया है तो बैक साइड के जो फंदे हैं वो हम सीधे ही बुन लेंगे, क्योंकि अभी हमें पता नहीं पता नहीं है कि यहाँ पे हमारा कौन सा फंदा कैसे आना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, देखिए अब बिल्कुल भी होल नहीं आएगा। या आपने ऐसा फंदा उठाना है कि इसमें होल ना बन जाए। तो ये हमारे जो फंदे हैं thirty one stitches back side के, इसको हम सारे के सारे सीधे बुन लेंगे। ये देखिए ऐसे। और आप चाहें तो बैक साइड के स्टिचेस, जैसे मैंने आप पहले वीडियो में भी बताया था कि इसको बंद करके इनको दोबारा से पिकअप कर सकते हैं, दोबारा से पिक कर सकते हैं, उठा सकते हैं। तो हमें क्यों दो दो बार ये काम करना है, तो इसीलिए मैं ये स्टिचेस रहने देती हूँ। तो इनको हम ऐसे ही इसमें बुन लेते हैं। तो जब उधर से आएंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे बॉर्डर आ जाएगा, एक सिलाई में कुछ भी फ़र्क नहीं आता है। तो ये मैं बुन लेती हूँ बैक साइड के स्टिचेस, फिर मैं दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये बैक साइड के जो स्टिचेस हैं ये सारे सीधे बुन के कंप्लीट कर लिए हैं, इकतीस फंदे थे ये। और फ्रेंड्स यहाँ पे भी हम दो फंदे करेंगे, एक यहाँ करके और ये एक शोल्डर के बिल्कुल जोड़ पे। तो चलिए करते हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है, आपका होल नहीं आना चाहिए। ये देखिए, ये मैंने यहाँ एक उठा लिया है और ये फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मेरे ये शोल्डर का जोड़ है, तो यहाँ पे एक फंदा मैं उठा लूँगी। ये इसको आपस में मिलाने के लिए हमें उठाने होते हैं, नहीं तो ये बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा, होल से आ जाएंगे इसमें। ये देखिए, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बिल्कुल भी होल नहीं दिखेगा। तो आपको ऐसे फंदा उठाना है कि इसमें होल ना दिखे। तो फ्रेंड्स अब ये जो हमारे बैक साइड के इकतीस फंदे पहले थे, दो हमने इधर से उठाए, दो हमने इधर से उठाए, तो बैक साइड में पैंतीस फंदे हमारे यहाँ पे टोटल हो गए हैं। तो अब फ्रेंड्स ये दूसरी फ्रंट साइड है, ये देखिए ये वाली, तो इसमें भी हमें टोटल बयालीस फंदे उठाने हैं, जैसे हमने दूसरी साइड उठाए हैं, एक जैसे फंदे हमारे होने चाहिए। तो यहाँ से हम उठाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा टाइट करके रखें, लूज़ होगा तो होल आ सकते हैं। ये देखिए ऐसे ऐसे इसमें उठाते जाइए एक एक करके। तो यहाँ पे भी इधर वाली साइड भी मैं इसमें बयालीस फंदे उठा लेती हूँ, सेम टू सेम दूसरी साइड जैसे। ये देखिए ऐसे किनारे किनारे पे उठाते जाइए, इधर भी उठा लीजिए, मैं भी उठाती हूँ फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भी मैंने ये फंदे उठा के कंप्लीट कर लिया है। इधर वाली साइड में मैंने 42 स्टिचेस उठा लिए हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ, 42 हमारे इधर वाली साइड है इस पल्ले में, 42 इधर वाले में हैं और 35 जो हैं वो बैक साइड के पल्ले में हमारे हो गए हैं स्टिचेस। और टोटल स्टिचेस अगर हम देखें पूरे गोल नेक में तो 119 फंदे इसमें टोटल हमारे हो चुके हैं। तो ये देखिए हमने फंदे उठा लिए। इधर भी मैंने पांच फंदे जैसे मैंने उधर छोड़े थे, इधर भी मैंने छोड़ दिए। ये देखिए इधर भी। तो हम इसमें हाफ पट्टी ले रहे हैं, हाफ इधर से लिए, हाफ इधर से लिए हमने दूसरी साइड से। तो हाफ पट्टी का ये नेक बन रहा है, अलग टाइप का है। तो चलिए अब इसको थोड़ा सा मैं बुनना आपको बता देती हूँ, बाकी आपको बॉर्डर आता है, नहीं आता है तो आप इसके पिछले वीडियो देखिए, तो वहाँ से आप बॉर्डर बुनना सीख जाएंगे। तो वैसा ही बॉर्डर आपको बनाना है। हर बार जो हमारा नेक होता है वो राइट साइड से हम इसके फंदे उठाते हैं और रॉन्ग साइड में इसकी पहली रो जो है बुनना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए ये जो हमारे जो एजेस हैं इसमें वो स्मूथ होने चाहिए। तो ऐसे हम करते हैं कि इसमें पहला फंदा हम ऐसे उतारते हैं जो हमें हर बार करना है। तो आगे हम अपना वही बॉर्डर स्टार्ट करेंगे जो हम उसमें बुन रहे हैं। तो एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा। ये पूरी सिलाई में हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए, ये रो वन है, तो ये मैं बुन लेती हूँ ये पूरी सिलाई, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, रो वन की लास्ट में हम यहाँ पे ये फंदा मेरे पास उल्टा है और ये फंदा यहाँ पे सीधा आ गया। तो ये रो वन हमारी कंप्लीट होती है रॉन्ग साइड की। राइट साइड में हम रो नंबर सेकंड देखिए कैसे करेंगे। ये मैंने उधर से सीधा बुना था तो इसको ऐसे उतार के ऐसे पीछे को ले जाएंगे तो ये फंदा स्मूथ आ जाएगा। तो यहाँ पे ये सीधा फंदा है तो हमें सीधा ही बुनना है। तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ फ्रेंड्स कि आपने इसकी बटन पट्टी भी बुनी है, नीचे के बॉर्डर भी बुने हैं, तो आपको ये जो इसके बॉर्डर हैं नेक और आर्म होल के जो बॉर्डर हैं वो एक जैसे ही बनेंगे। तो मैंने तो एक जैसे बनाए हैं, आप जैसे भी अलग बना सकते हैं, बट एक जैसे बनाएंगे तो ज़्यादा सुंदर लगेंगे। तो ऐसे देखिए ये दूसरी सिलाई है, इसको भी कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर आपको बॉर्डर तो आता ही है, आपने पहले भी बुना है। ये देखिए ऐसे वाला बॉर्डर ये बुनना है इसमें। तो इसमें अगर आपको नहीं आता है तो आप पिछले वीडियो इसमें देखिए, जो इसमें मैंने यहाँ पे नीचे के बॉर्डर बनाए हैं या इसकी बटन पट्टी बनाई है। ये देखिए ये नीचे का बॉर्डर बनाया है, इसका वीडियो है, तो ये मैं लास्ट में वीडियो लगा भी दूँगी। तो इस वीडियो का ये लिंक जो है ये मैं ऊपर भी देखिए यहाँ पे यहाँ ऊपर दे देती हूँ, तो आप यहाँ से भी क्लिक करके इसमें देख सकते हैं बॉर्डर कैसे बुनना है। तो वैसे ही ये बॉर्डर बनाइए। तो मैं फ्रेंड्स इसमें ये बॉर्डर पूरा कर लेती हूँ नेक का, फिर मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इसमें कितनी सिलाइयाँ डाली हैं। तो ये मैं बुन के कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं इसको राउंड जो होती है नीडल्स, जो सर्कुलर नीडल्स होती हैं उसमें डाल के मैं आपको इसका नेक दिखाऊंगी कैसा बना है और आगे हम इसमें क्या करेंगे वो भी बताऊंगी। पहले ये आप इसका बॉर्डर बुन लीजिए, मैं भी बुन लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं इस नेक के बॉर्डर में आठ सिलाइयाँ यहाँ तक कंप्लीट कर चुकी हूँ। तो आप अपने हिसाब से इसमें दस सिलाइयाँ भी डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा चौड़ा बॉर्डर चाहिए है तो मैं इस बार छोटा ही बॉर्डर बना रही हूँ, ज़्यादा चौड़ाई वाला बॉर्डर इसमें नहीं बना रही हूँ। और फ्रेंड्स ये जो हमने इसमें पैटर्न डाला है, बॉर्डर का जो हमारा पैटर्न है, तो इसमें आपको आठ सिलाइयाँ या दस सिलाइयाँ ऐसे डालनी पड़ेगी, क्योंकि जो ओड नंबर की सिलाई होगी उसमें हमें इसको बाइंड ऑफ करना है, तभी ये बॉर्डर ऊपर से देखने में सुंदर लगेगा। अगर आप इवन नंबर की सिलाई में इसमें बंद करेंगे, जैसे आठ में बंद कर दिया आपने या दस में बंद कर दिया, तो ये इसकी ऊपर से लुक जो है वो अच्छी नहीं आएगी। तो आपको क्या करना है कि आठ सिलाइयाँ डालनी है या फिर आप दस सिलाइयाँ डालें।
आठ सिलाइयाँ डाल के नौवीं सिलाई पे बंद करें या फिर दस सिलाइयाँ डाल के ग्यारहवीं सिलाई पे आपको इस बॉर्डर को बंद करना है, तभी इसकी ऊपर से सुंदर लुक बन के आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इतना ही इसको रखने वाली हूँ, ज़्यादा मैं इसका बॉर्डर नहीं बना रही हूँ चौड़ाई वाला। तो मैं अब इसको बाइंड ऑफ करती हूँ। मैं आपको थोड़ा सा बाइंड ऑफ करने का तरीका बता देती हूँ, क्योंकि बाइंड ऑफ भी इसमें अलग तरीके से कर, होगा, वैसे सिंपल वाला बाइंड ऑफ इसमें नहीं करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी रॉन्ग साइड है और नौवीं सिलाई है इसकी। यहाँ से हमने स्टार्ट किया था रॉन्ग साइड से, पहली सिलाई से, और यहीं पे हम आ गए हैं। इस उल्टी साइड में हम इसका बाइंड ऑफ करेंगे। यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है, वहीं पे हम इसका बाइंड ऑफ करेंगे। तो इसको ध्यान से देखिए कैसे करेंगे। ये आपका स्टिच है, इसको ऐसे ही उतार लीजिए। अब आप यहाँ पे देखिए, अगर आपका यहाँ पे सीधा फंदा है तो इसको हम उल्टा बुनेंगे, जैसे हम पैटर्न में करते हैं, इसको उल्टा बुनेंगे और ये वाला जो पिछले वाला फंदा है इसके ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। देखिए ऐसे। अब यहाँ पे आगे आपका उल्टा फंदा है तो इसको आपको सीधा बुनना है, देखिए ऐसे, और यहाँ से ऊपर से निकाल देंगे। इस तरह से जब आप इसमें बाइंड ऑफ करोगे तो इसकी लुक बहुत सुंदर आएगी, नहीं तो ये बहुत बेकार सा आता है ऊपर से। देखिए फिर से दिखाती हूँ आपको, ये आपका देखिए सीधा फंदा है, देख रहे हैं आप, ये सीधा फंदा है, इसको आप यहाँ पे उल्टा बुनेंगे और पिछला फंदा ऊपर से निकाल देंगे। जो आप ये बाइंड ऑफ कर रहे हैं, ऊपर से निकाल रहे हैं, इसको ना ज़्यादा टाइट रखेंगे ना ज़्यादा लूज़ रखेंगे, ठीक सा हमें इसमें रखना है। अगर टाइट रख देंगे तो गला बहुत टाइट हो जाएगा, अगर ज़्यादा लूज़ रखेंगे तो गला लटकने लग जाएगा, वो भी अच्छा नहीं लगेगा। अब ध्यान से देखिए फिर से, ये आगे आपका उल्टा फंदा है तो इसको आपको बुनना है सीधा और यहाँ से ऊपर से निकाल देंगे ऐसे। अब यहाँ एक बार फिर से देखिए, ये आपका सीधा फंदा है, इसको हम बुनेंगे उल्टा और ऐसे ऊपर से निकाल देंगे। ना ज़्यादा लूज़ ना ज़्यादा टाइट, मीडियम उसमें आपको फंदों को रखना है। अब यहाँ पे देखिए आपका उल्टा फंदा है, इसको आप बुनेंगे ऐसे सीधा। बस यही आपको इसमें ध्यान रखना है, तभी आपका ये बाइंड ऑफ बहुत सुंदर बन के आएगा। अब ऐसे करते हुए ये देखिए ऐसे इतना आपका चौड़ाई वाला ये बॉर्डर बना है, तो आप चाहें तो दस भी डाल सकते हैं सिलाइयाँ और ग्यारहवीं सिलाई पे बंद करेंगे, वो जो थोड़ा चौड़ा बॉर्डर हो जाएगा। मेरे को छोटा बॉर्डर रखना था इसमें, इसलिए मैंने आठ ही सिलाइयाँ डाली हैं। तो अब सारे फंदे जो हैं ऐसे ही बुनते हुए आप लास्ट तक यहाँ तक इसका बाइंड ऑफ कर दीजिए। ये मैं कर लेती हूँ बाइंड ऑफ सारा, फिर मैं आपको गले की लुक दिखाऊंगी कि ये कितना सुंदर बन के आया है।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका जो बाइंड ऑफ है पूरा कंप्लीट कर लिया है। लास्ट में आपके पास देखिए ये फंदा बचेगा एक, तो आप इसमें ये वूल जो कट करके यहाँ से इस फंदे में से निकाल देंगे। जो एक फंदा बचेगा उसमें से आप इसमें ऐसे वूल को निकाल देंगे तो ये आपका बाइंड ऑफ कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए ऐसे। उसके बाद ये जो वूल आपकी बची है इसमें सुई में डाल के आप इसको अंदर कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं फाइनली आपका ये गला बनके तैयार है। बहुत सुंदर राउंड नेक बना है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अलग टाइप का गला है जो जेंट्स कुर्तों वगैरह में भी ये बनता है, बहुत बढ़िया दिखता है, ये बिल्कुल अलग तरह का है। और फ्रेंड्स इसी के साथ ये हमारा राउंड नेक कंप्लीट होता है। तो जैसे मैंने आपको इस वीडियो में अच्छी तरह से बताया है तो आप इजीली इसको बना लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो अब आप बना लीजिए। और फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इसका शोल्डर बनाने के लिए। ये देखिए ये शोल्डर के अभी बॉर्डर हमारा बनाना बाकी है, तो इसको भी आप अच्छी तरह से ज़रूर देखिए क्योंकि मैं अलग टाइप का इसमें बॉर्डर बनाने वाली हूँ। पहले मैंने जो है वो सुई से बंद करने वाला बॉर्डर बताया है, इस बार मैं अलग तरह से बॉर्डर बताऊंगी। तो आप नेक्स्ट वीडियो इसका शोल्डर के आर्म होल जो होता है इसका बॉर्डर का ज़रूर देखिएगा। तो आप इजीली अब बना लीजिए ये इसका नेक। और please subscribe, like and share. Thank you.